तो दोस्तों जैसे ही स्क्रीन पे डबल टैप करता हूँ स्क्रीन ऑन हो जाती है और जैसे ही डबल टैप करता हूँ स्क्रीन ऑन ऑफ हो जाती है। सो नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि Realme narzo fifty Pro mobile में double tap screen on off setting को इनेबल कैसे किया जाता है। दोस्तों अगर आप चाहते हो double tap screen on off setting को इनेबल करना तो इसके लिए आपको यहाँ से अपना सेटिंग ओपन करना है। सेटिंग ओपन करने के बाद आपको थोड़ा सा नीचे आना है तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कन्वीनियंस टूल्स का ऑप्शन, इस पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों आपके यहाँ पे इस तरह का इंटरफेस शो होगा। यहाँ पे आपको गेस्चर एंड मोशन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा स्क्रीन ऑफ गेस्चर, पहला ऑप्शन, इस पे क्लिक कर देंगे। अब दोस्तों आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा स्क्रीन ऑफ गेस्चर, इसके सामने टिक यहाँ से डिसेबल रहेगी आपके मोबाइल में। तो सबसे पहले आपको यहाँ से स्क्रीन ऑफ गेस्चर के सामने टिक यहाँ से इनेबल कर देना है। इनेबल करने के बाद आपको नीचे आना, तो यहाँ पे आपको double tap to wake screen के सामने टिक यहाँ पे आपको मोबाइल में डिसेबल रहेगी, तो आपको यहाँ पे double tap to wake screen के सामने टिक यहाँ से इनेबल कर देना है। बस दोस्तों इतनी इतनी सेटिंग कर लेना। इतनी सेटिंग करने के बाद दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पे बैक आओगे, अब जैसे ही स्क्रीन पे आप डबल टैप करोगे स्क्रीन ऑन हो जाएगी और जैसे ही डबल टैप करोगे स्क्रीन ऑफ हो जाएगी। तो दोस्तों इस तरह से आप Realme narzo fifty Pro mobile mobile में double tap screen on off setting को इनेबल कर सकते हो बिल्कुल ही आसान तरीके से। तो दोस्तों वीडियो से आपको सही जानकारी मिली हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।